मोटर के टर्मिनल बॉक्स को कुछ इस तरीके से सॉर्ट करें तो वो star connection में बदल जाता है, जिसका मैथमेटिकल एक्सप्रेशन कुछ इस तरीके का होता है। जबकि मोटर के टर्मिनल को अगर हम इस तरीके से कनेक्ट करें तो ये delta connection में कन्वर्ट हो जाता है, जिसका मैथमेटिकल एक्सप्रेशन कुछ इस तरीके का होता है। दोस्तों नमस्कार, Open IAS में आपका स्वागत है। पावर सिस्टम का सबसे basic topic star versus delta connections, जिसको आज हम लोग कवर करेंगे इस वीडियो में। Star connections क्या होता है? Star connections में 3 phase जो सप्लाई होती है, जिसमें आर फेज, वाई फेज और बी फेज कुछ इस तरीके से कनेक्ट होते हैं कि तीनों फेज के बीच में 120 डिग्री का एंगल क्रिएट हो। Star-connected लोड को 3 phase पावर सप्लाई से जब कनेक्ट करते हैं तो तीनों लाइन से करंट फ्लो होती है तीनों फेजेज में, और ये तीनों फेज एक पॉइंट पे ज्वाइंट होते हैं जिसे न्यूट्रल कहा जाता है। Phase voltage आर और बी के बीच में line voltage को वी आर बी है, बी फेज और वाई फेज के बीच में Voltage वी बी वाई है, और आर फेज और वाई फेज के बीच में Voltage वी आर वाई है। जब हम न्यूट्रल और किसी फेज के बीच में Voltage को मेजर करेंगे तो वो phase voltage होगा, जैसे वी आर एन आर और न्यूट्रल के बीच में, वाई एन वाई फेज और न्यूट्रल के बीच में, ब्लू फेज और न्यूट्रल के बीच में वी बी एन। इसी प्रकार से Current को जब हम देखेंगे तो लाइन Current आर फेज में आई आर होगा और phase current I R N, B phase में I B and I B N, उसी तरीके से वाई फेज में वाई एंड वाई एन। ये तीनों फेजेस एक दूसरे से 120 डिग्री अपार्ट होते हैं, आउट ऑफ फेज होते हैं, एक दूसरे से 120 डिग्री का एंगल बनाते हैं, फेज एंगल बनाते हैं, फिजिकल एंगल नहीं, फेज एंगल। तो star connection को हम 3 phase 4 wire system भी कहते हैं, जिसमें 3 वायर फेज का होता है और एक वायर neutral wire होता है। तीनों फेज एक कॉमन पॉइंट पे कलेक्ट होते हैं। जब तीनों फेज को एक कॉमन पॉइंट पे कनेक्ट कर देते हैं तो वो पॉइंट neutral point करता है, कहलाता है, जिसे एन से डिनोट किया गया है। फिगर में आप देख सकते हैं कि ये पॉइंट neutral point हुआ, जिसमें तीनों फेज एक दूसरे से कनेक्ट हो गए हैं। ये तीनों फेज एक, एक दूसरे के साथ 120 डिग्री डिफर करते हैं, एक दूसरे के साथ 120 डिग्री का फेज एंगल बनाते हैं। 3 phase 4 wire system जो है वो जनरली प्रीफर किया जाता है डिस्ट्रीब्यूशन में, यानी लोड कनेक्टेड होगा वहाँ पे 3 phase 4 वायर सिस्टम यानी star connection को प्रेफरेंस दिया जाता है। Star connection में लाइन और फेज एक दूसरे के साथ सीरीज में कनेक्टेड होते हैं, इसलिए जो phase Current होता है और line Current होता है वो दोनों बराबर होता है। इसलिए star connection के केस में या 3 phase 4 wire connection के केस में line current is equal to phase current, यानी इस लाइन में जो Current फ्लो होगा वही इस फेज में फ्लो होगा, इस लाइन में जो Current फ्लो होगा वही इस फेज में फ्लो होगा, इस लाइन में जो Current फ्लो होगा वही इस फेज में फ्लो होगा, और ये सारे ज्वाइंट होकर न्यूट्रल के थ्रू ग्राउंड हो जाएंगे। तीनों Current का वेक्टर सम जीरो होगा, यानी I R plus I B plus I Y equal to zero. अब Voltage को देखते हैं।
चूंकि लाइन और फेज एक दूसरे से सीरीज में कनेक्टेड है, इसलिए फेज और लाइन के बीच में Voltage बराबर नहीं होगा, Current के केस में बराबर होगा। दो लाइन के बीच में लाइन और न्यूट्रल के बीच में Voltage को phase Voltage कहते हैं। Phase Voltage को जैसा कि डायग्राम में दिखाया गया था, वी आर एन यानी आर फेज और न्यूट्रल के बीच में voltage, V Y N Y phase और न्यूट्रल के बीच में voltage, V B N B phase और न्यूट्रल के बीच में Voltage. दो लाइन के बीच में Voltage को line Voltage कहते हैं। line Voltage, दो लाइन के बीच में जो Voltage होगा वो दो फेज के बीच में Voltage का वेक्टर सब्सट्रैक्शन होगा। यानी अगर आप फेजर डायग्राम को देखेंगे, अगर ये वी आर है, ये वी वाई है और वी बी है, मुझे अगर वी आर वाई निकालना है तो हम वी आर वाई को लिख सकते हैं V R minus V Y. तो माइनस वी वाई का मतलब है इसका 180 डिग्री, यानी ये पॉइंट। तो वी आर और माइनस वी वाई का vector summation V R Y. ठीक उसी तरीके से वी वाई बी और वी आर बी. इसके मैथमेटिकल एक्सप्रेशन को अगर हम आगे बढ़ाएं तो हमें V R Y, V R minus V Y को अगर हम वेक्टर समेशन करेंगे तो two V R N into cos theta, theta यानी दोनों के बीच में एंगल, यहाँ एंगल है 60 डिग्री, यानी two V N cos thirty degree. और जब कॉस थर्टी डिग्री की वैल्यू कैलकुलेट करके इसको कट करेंगे तो हमारी वैल्यू आएगी V R Y is equal to root three V I R N, यानी line voltage is equal to root three times phase voltage. Very very important. Star connection के केस में phase current is equal to line current, but phase line voltage is equal to root three times phase voltage. Very very important. Star connection बहुत सेम से क्यू डायरेक्ट इसी पे आते हैं। तो star connection में हमने Current देख लिया और Voltage देख लिया, तो Current और Voltage का मल्टीप्लिकेशन पावर होता है। जैसा कि हमने अभी तक कवर किया, line voltage is equal to root three times phase voltage. Star connection के केस में line voltage is equal to root three times phase voltage and line current is equal to phase current. तो पावर इज इक्वल टू क्या होगा, पर्टिकुलर फेज में, इंडिविजुअल फेज में पावर इज इक्वल टू होगा V phase into I phase into cos phi. Phi क्या होगा, phase angle between voltage and current. तो power in particular phase is equal to V phase into I phase into cos phi. V phase की वैल्यू लाइन से निकाल दीजिए और I phase is equal to हो जाएगा I L. तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, V L divide by root three into I L cos phi. तो ये हो गया सिंगल फेज का पावर। अब हमें तीनों फेज का पावर चाहिए, यानी total power of three phase is equal to क्या हो जाएगा, फेज गुने फेज का इंडिविजुअल फेज का पावर गुने थ्री टाइम्स, तो 3 phase पावर हो जाएगा। इसकी वैल्यू को पुट करके अगर हम सिंप्लीफाई करें तो हमें ये मिलेगा root three V L I L cos phi, यानी star connection के केस में पावर सप्लाई या पावर कंज्यूम्ड होगा root three V L I L cos phi. अगर line Voltage और लाइन Current दिया हो तो इस फार्मूला में रख के हम पुट कर लेंगे, अगर phase Voltage और phase Current दिया हो तो इस फार्मूला में रख के हम आंसर निकाल लेंगे। तो ये तो हो गया मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस एमसीक्यू एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब हम वायरिंग इसका कैसे होता है वो देखेंगे। एक 3 phase induction motor हम लेंगे और उसकी वाइंडिंग, जो स्टेटर की वाइंडिंग हुई उसको हमने इस तरीके से दिखाया है, जैसे R winding, Y winding and B winding. ये पोल के ऊपर वाइंडिंग है आर की, वाई की एंड बी की। इस वाइंडिंग में हर फेज में दो टर्मिनल है, जैसे आर वाई का पहला टर्मिनल इधर है और इसको लपेट के पूरी वाइंडिंग करके दूसरी टर्मिनल यहाँ से आती है, यानी टर्मिनल वन यहाँ पे है, टर्मिनल टू यहाँ पे है। तो मोटर के टर्मिनल बॉक्स पे हमें ये वाइंडिंग नहीं दिखता है, ये स्टेटर के अंदर वाइंडिंग है। बॉक्स पे कैसा कनेक्शन होता है उसको देखते हैं। ये हमारा स्टेटर का बॉक्स हो गया, माने मोटर का जो स्टेटर होता है उसके ऊपर जो प्लेट लगी होती है जिसको टर्मिनल बॉक्स बोलते हैं, वो इस तरह ये यहाँ पे है। तो आर का जो पहला टर्मिनल है उससे हमने एक टर्मिनल को कनेक्ट कर दिया जिसे यू वन नाम दिया गया। ठीक उसी तरीके से आर के दूसरे टर्मिनल से हमने आउटपुट को कनेक्ट कर दिया यू टू में। वाई के पहले टर्मिनल से हमने वी वन को कनेक्ट कर दिया, वाई के दूसरे टर्मिनल से वी टू को कनेक्ट कर दिया, बी के पहले टर्मिनल से डब्ल्यू वन को कनेक्ट कर दिया और बी के दूसरे टर्मिनल से डब्ल्यू टू टू को कनेक्ट कर दिया। एक नेचुरल सा क्वेश्चन उठता है कि टर्मिनल वन के कनेक्शन में U one, V one, W one एक ऑर्डर में लगा है, बट टर्मिनल टू के कनेक्शन में यू टू यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, वी टू यहाँ है और डब्ल्यू टू यहाँ है, ऐसा क्यों, कैसे? तो इसको जानने के लिए हम क्या करेंगे, एक मल्टीमीटर लेंगे और मल्टीमीटर का पहला टर्मिनल हम इसके पहले नोड को हम इसे कनेक्ट कर लेंगे आर के पहले फेज से या यू वन के पहले फेज से, और बारी बारी से हर टर्मिनल पे हम कनेक्ट करेंगे, इसमें कनेक्ट करेंगे, इसमें कनेक्ट करेंगे और इसमें कनेक्ट करेंगे। इसमें अगर हम कनेक्ट करते हैं तो हमारी कोई कंटिन्यूटी नहीं दिखेगी, अगर हम इसमें कनेक्ट करते हैं तो कंटिन्यूटी दिखेगी, और अगर इसमें कनेक्ट करते हैं वाई वाले से तो अगेन कोई कंटिन्यूटी नहीं दिखेगी। यानी इसका सिंपल सा मतलब है कि वाई फेज का पहला टर्मिनल ये हो गया और दूसरा टर्मिनल ये हो गया। जिस कॉन्टेक्स्ट में बीप की आवाज़ आने लगी मल्टीमीटर में, डेट मीन्स कि उन दोनों के बीच में कंटिन्यूटी है। उसी प्रकार से आप येलो फेज के लिए निकाल लीजिए और डब्ल्यू फेज के लिए निकाल लीजिए। जब आप निकालेंगे तो पाएंगे कि यू वन का पहला फेज यहाँ है, यू टू का पहला, दूसरा फेज यहाँ, यू आर का आर फेज का दूसरा टर्मिनल यहाँ पे है, आर फेज का पहला टर्मिनल यू वन पे है, वाई फेज का पहला टर्मिनल वी वन पे है, वी टू पे दूसरा टर्मिनल है, डब्ल्यू वन पहला टर्मिनल बी ब्लू फेज का और डब्ल्यू टू दूसरा टर्मिनल। अब इन टर्मिनल्स में हमको star connection करना है तो हम कैसे करेंगे? डब्ल्यू वन को यू टू, यू टू से शॉर्ट कर दीजिए और डब्ल्यू, यू टू को वी टू से शॉर्ट कर दीजिए। यानी फे, फेज के एक तरफ का टर्मिनल, फेज के एक तरफ के टर्मिनल को ओपन रखिए और दूसरे तरफ के टर्मिनल को शॉर्ट कर दीजिए। यानी इसको हम ऐसे खींचे तो ये अगर आर फेज का टर्मिनल टू इधर है, वाई फेज का टर्मिनल टू इधर है और बी फेज का टर्मिनल टू इधर है, इन तीनों को हम शॉर्ट कर दे रहे हैं। तो ये star connection हो गया।
यही मोटर में star connection करने के लिए हम क्या करते हैं कि आउटपुट टर्मिनल को हम शॉर्ट कर देते हैं हॉरिजॉन्टली। तो इस तरीके से टर्मिनल को कनेक्ट करते ही मोटर स्टार्ट होता है star connection के साथ। इसका टर्मिनल बॉक्स का फिगर आप देखेंगे तो ऐसा होगा। आप ध्यान से देखेंगे U1 यहाँ पे है, U2 यहाँ पे है, W1 यहाँ पे है, U1, V1, W1, और ये जो आउटपुट वाला टर्मिनल है इसको शॉर्ट कर दिया है। तो ये star connection का, आप ऐसा कनेक्शन अगर देखें तो समझ जाएं कि जो उसका मोटर वाइंडिंग का जो दूसरा टर्मिनल है पर्टिकुलर फेज का, वो star में कनेक्टेड है। Now we will discuss on delta connection system. Delta connection कैसे करते हैं? सिमिलरली आर वाई बी फेज को इस तरीके से कनेक्ट करते हैं, यानी star connection में हम एक कॉमन पॉइंट लेते थे, इसमें हम कॉमन पॉइंट नहीं लेते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर ये एक वाइंडिंग है, ये तीन वाइंडिंग है, तो इसको अगर हम शॉर्ट कर दिया तो ये हमारा star connection हो गया। बट इस केस में हम शॉर्ट नहीं करते हैं। हम क्या करते हैं कि जो पहले वाइंडिंग का एंड पॉइंट है उसको दूसरे वाइंडिंग के फर्स्ट पॉइंट से शॉर्ट करते हैं। Similarly for this phase also, और इन दोनों को पहले वाइंडिंग का पहला टर्मिनल और लास्ट वाइंडिंग का लास्ट टर्मिनल, इनको यहाँ से शॉर्ट करते हैं। ये हो गया delta connection. इसी को ऐसे दिखाया गया है और ये फेज यहाँ पे है। Voltage को देखते हैं, दो लाइन के बीच में Voltage को line voltage करते हैं। इस केस में VA और VB के बीच में, यानी लाइन ए और लाइन बी के बीच में जो Voltage है वो VAB। ठीक उसी तरीके से लाइन बी और सी के बीच में जो Voltage हुआ VBC, लाइन ए और सी के बीच में जो Voltage हुआ VAC। Current flow हुआ, line current AB red red line में है, line current BC Y मतलब येलो येलो फेज में है, और line current CA blue phase में है, ब्लू लाइन में है sorry. I A B red line में, आई सी ए ब्लू लाइन में, आई बी सी येलो लाइन में Current फ्लो हो रहा है। अब ये जो आई ए बी Current जा रही है ये जाके टू पार्ट्स में बट रही है, तो अब ये क्या होगा, phase Current, इस फेज में जो फ्लो होगा वो phase Current होगा। तो phase Current कैसे होगा, इस तरीके से I A I B I C, यानी आई ए फेज में आई ए, बी फेज में I B and C phase में आई सी। तो इस तरीके से delta connections को three phase three wire connection भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें कोई neutral point नहीं होता है। वो इसलिए नहीं होता है क्योंकि पहले कॉइल के स्टार्टिंग पॉइंट को दूसरे कॉइल के फिनिशिंग पॉइंट से हम कनेक्ट करते हैं, इसलिए कोई न्यूट्रल delta connection में नहीं होता है, neutral wire नहीं होता है, तीन ही वायर होता है। Balanced अगर कनेक्ट Balanced सप्लाई है और Balanced लोड है तो delta connection में भी Voltage और करंट्स एक दूसरे से 120 डिग्री का फेज एंगल बनाते हैं। सिमिलरली star connection की तरह star connection में हम लोग star connection का यूज करते थे पावर डिस्ट्रीब्यूशन में, यानी एंड पॉइंट पे, लेकिन delta connection का इस्तेमाल हम लोग पावर ट्रांसमिशन या पावर जनरेशन में करते हैं। जनरली जो जनरेशन स्विच यार्ड का जो ट्रांसफार्मर होता है वो delta टू star कनेक्टेड होता है, लेकिन जो डिस्ट्रीब्यूशन का ट्रांसफार्मर होता है वो सेकेंडरी साइड में star कनेक्टेड होता है।
यानी star connection for distribution and delta connection for transmission. ये क्यों? इसलिए क्योंकि इसमें तीन ही वायर की जरूरत पड़ेगी, तो इकोनॉमिक कॉस्ट हमारा कम हो जाएगा। डिस्ट्रीब्यूशन के केस में क्या होता है, न्यूट्रल की जरूरत है। क्यों? क्योंकि हर डिस्ट्रीब्यूशन कमर्शियल हो या डोमेस्टिक हो, उस वो फाइनली सिंगल फेज में टर्मिनेट होना है, और जब हम सिंगल फेज लेंगे तो एक neutral wire की जरूरत तो होगी ही, इसलिए डिस्ट्रीब्यूशन में star connection करते हैं और ट्रांसमिशन में delta connection करते हैं। Delta connection में Voltage सिस्टम को देखते हैं, line voltage और phase voltage का क्या बिहेवियर होता है। जैसा कि हम जानते हैं कि फेज और लाइन दोनों एक दूसरे से पैरेलली कनेक्टेड होते हैं। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये लाइन और ये फेज एक दूसरे से पैरेलली कनेक्टेड है, सीरीज में नहीं है, पैरेलल कनेक्शन है। क्यों? क्योंकि एक लाइन ऐसे आया, वो ऐसे कनेक्ट हो गया। और पैरेलल कनेक्शन के केस में Voltage सेम होता है, Current नहीं। सीरीज कनेक्शन के केस में Current सेम होता है और पैरेलल कनेक्शन के केस में Voltage सेम होता है। इसलिए जब delta connection करते हैं तो वो phase voltage equal to line voltage, यानी V L equal to V P H. तो इसमें हम लोग लिख सकते हैं कि V R Y is equal to V R, V Y B is equal to V Y and V B R is equal to V B, और ये तीनों Voltage बराबर होते हैं और ये phase voltage होता है। Current के लिए होगा delta connection के केस में phase voltage और लाइन सॉरी phase Current और लाइन Current का जो रिलेशन होगा वो चूंकि लाइन और फेज एक दूसरे से पैरेलली कनेक्टेड होते हैं, Current निकालना है। Line current I Y R, I Y R is equal to हो जाएगा I Y minus I R. तो पहले हम phase Current को देखेंगे, I R, I Y and I B, ये एक दूसरे से 120 डिग्री का एंगल Balanced सिस्टम है, बैलेंस delta connection है। हमको निकालना है आई वाई आर, यानी आई वाई, आई वाई कौन सा हो गया भाई, ये हो गया माइनस आई आर, तो ये माइनस आई आर हो गया। तो इन दोनों का वेक्टर सम क्या हो गया, आई वाई आर। ये फर्दर इसको जब हम एक्सपेंड करेंगे तो ये हो जाएगा I Y R is equal to two I R into cos phi by two. Cos theta कितना है इन लोग के बीच में, आई आर और आर माइनस आई आर और आई वाई के बीच में 60 डिग्री का एंगल, तो हो जाएगा two I R into cos thirty. Value put करेंगे, कैलकुलेट करेंगे तो हमारा निकलेगा line current is equal to, very very important, line current is equal to root three times phase current delta के केस में। याद कीजिए आप star के केस में क्या होता था, line current is equal to phase current, but delta के केस में क्या हो जाता है, line current is equal to root three times phase current. Example के लिए हम लेते हैं, अगर star connection में लाइन में किसी लाइन में टेन एम्पियर का Current फ्लो हो रहा है, star connection में किसी एक लाइन में टेन एम्पियर का फ्लो Current फ्लो हो रहा है, और उसको अगर हम delta में कनेक्ट कर दें तो लाइन में कितना Current फ्लो होने लगेगा, सेवनटीन एम्पियर। क्यों? क्योंकि star connection में line current is equal to phase current, यानी उसका जो phase Current होगा वो टेन एम्पियर होगा एक फेज में, और फेज में जो Current है उसका रूट थ्री टाइम्स delta के केस में लाइन Current हो जाता है। रूट थ्री की वैल्यू one point seven three two यानी seventeen point three two ampere line current हो जाएगा जब हम star connection से delta connection में आ जाएंगे। यानी जब हम star connection से delta connection में जब हम चेंज कर देते हैं तो लाइन Current हमारा रूट थ्री टाइम्स बढ़ जाता है।
वहीं Voltage के केस में अगर हम देखेंगे तो star connection में जो Voltage मिलेगा, star connection में जो Voltage मिलेगा वो delta connection में जो Voltage मिला है उसका रूट थ्री टाइम्स कम मिलेगा एक फेज में। क्यों? क्योंकि delta के केस में जो line voltage है वही phase voltage है, और उस फेज में अगर Voltage हमको सपोज टेन वोल्ट delta के केस में Voltage मिल रहा है तो line voltage भी टेन टेन वोल्ट ही होगा। बट जब हम star connection करेंगे तो line voltage is equal to root three times phase voltage, यानी phase voltage line voltage का रूट थ्री टाइम्स हो गया, यानी ten divide by root three ये हो जाएगा। जब इन दोनों के बीच में एंगल, Voltage और Current के बीच में अगर एंगल फाई है तो पावर इन सिंगल फेज, एक फेज में क्या होगा, phase voltage into phase current into cos phi. और जब हम सिंगल फेज को हमें 3 phase में चाहिए तो हम क्या करेंगे, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, तो total power in three phase delta connected system is three into V phase I phase cos phi. अब वी फेज आई फेज तो बराबर होता है, I mean sorry V phase is equal to line voltage V L बराबर होता है, बट जो आई फेज होता है वो I L divide by root three, यही वैल्यू पुट करना है, V I phase is equal to I L divide by root three, ये वैल्यू पुट कर देना है। V phase is equal to I sorry V L line voltage is equal to phase voltage, और जब इसकी वैल्यू को पुट करेंगे तो हमारा फिर से पावर क्या आएगा, root three V L cos phi. यानी कनेक्शन आप star करो या delta करो, पावर सप्लाई या पावर कंज्यूम्ड सेम होता है, इसको याद रखिएगा। तो ये हो गया एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू और मैथमेटिकल एक्सप्रेशन के हिसाब से। अब हम प्रैक्टिकली देखते हैं कि delta connection होता कैसे है। ये स्टेटर वाइंडिंग है, ठीक उसी प्रकार से जिस प्रकार से हमने star में बताया था, और ये terminal box है। आर का पहला टर्मिनल W1 से कनेक्ट हुआ, आर का दूसरा टर्मिनल W2 से कनेक्ट हुआ, Y का पहला टर्मिनल V1 से कनेक्ट हुआ, Y का दूसरा टर्मिनल V2 से कनेक्ट हुआ, W1 का पहला टर्मिनल B का पहला टर्मिनल W1 से कनेक्ट हुआ, B का दूसरा टर्मिनल W2 से कनेक्ट हुआ। यहाँ तक तो क्लियर है, बट star के केस में हम क्या करते थे, W1, V2, W2, V2 और U2, इन तीनों को हम हॉरिजॉन्टली शॉर्ट करते थे। बट इस केस में क्या करेंगे हम, U1 को W2 से शॉर्ट करेंगे, W2 को V1 से शॉर्ट करेंगे और V2 को W1 से शॉर्ट करेंगे। इसको हम समझते हैं कि इन दोनों टर्मिनल्स, इन तीनों टर्मिनल्स को ही क्यों शॉर्ट करते हैं हम। हमने star connection में पहले ही बताया था कि ये तीन वाइंडिंग है, एक, दो, थ्री, तीन वाइंडिंग है। तो पहला यानी U1 यहाँ पे है, वी टू और W one, U one V one W one, ये U two V two W two. तो हम यू टू को वी वन से कनेक्ट करेंगे, यू टू को वी वन से कनेक्ट किया है, वी टू को डब्ल्यू वन से कनेक्ट करेंगे, वी टू को डब्ल्यू वन से कनेक्ट किया है, और डब्ल्यू वन को सॉरी यू वन को डब्ल्यू टू से कनेक्ट करेंगे, यू वन को डब्ल्यू टू से कनेक्ट किया है। समझ में आया कैसे पैरेलल कनेक्शन हमें दिख रहा है और पैरेलल कनेक्शन मोटर के टर्मिनल पे कैसे किया है, और ये टर्मिनल बॉक्स पे दिखता कैसा है। जब इस तरीके से कनेक्शन कर देंगे तो हमारा रोटेशन टर्मिनल बॉक्स पे कनेक्शन दिखता कैसा है, इस तरीके से। डब्ल्यू वन को यू वन को डब्ल्यू टू से कनेक्ट किया, डब्ल्यू यू टू को वी वन से कनेक्ट किया और वी टू को डब्ल्यू वन से कनेक्ट किया। ये तीनों को एक दूसरे से वर्टिकली शॉर्ट कर दिया। और स्टार के केस में हम लोग क्या करते थे, तीन जो टर्मिनल्स था उनको शॉर्ट कर देते थे और तीनों को बाकी तीनों को ओपन छोड़ देते थे। बट डेल्टा के केस में वर्टिकली तीनों को शॉर्ट कर देते हैं। इसको समअप कर लेते हैं कंपेरिजन के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। <clears throat> Star connection में हम तीनों को एक तीनों कॉइल के टर्मिनल को ज्वाइंट करके हम एक Neutral Point निकालते हैं और इसको व्हाइट लेटर से लिखते हैं। इसमें फर्स्ट का एंड से दूसरे का फिनिशिंग पॉइंट, फर्स्ट का स्टार्टिंग पॉइंट से दूसरे का फिनिशिंग पॉइंट, और इसको डेल्टा के रूप में लिखते हैं। इसमें Neutral Wire होता है, इसमें Neutral Wire नहीं होता है। इसको 3 phase 4 वायर सिस्टम बोलते हैं, जिसमें 3 वायर फेज के लिए, एक Neutral Wire के लिए, इसमें 3 phase 3 वायर, इसमें तीनों वायर तीनों फेज के लिए यूज होता है, कोई न्यूट्रल नहीं होता है। Line current is equal to phase current, very very important star के कनेक्शन में, and line current is equal to root three times phase current. Star के कनेक्शन में line voltage is equal to root three times phase voltage और डेल्टा के कनेक्शन में line voltage is equal to phase voltage. इन दोनों कनेक्शन में टोटल पावर क्या होगा, सेम होगा, three into V phase I phase cos phi या root three into V I L cos phi. Star connection के केस में जो phase voltage होता है वो line voltage का रूट थ्री टाइम्स कम होता है, इसलिए नंबर ऑफ टर्न्स कम जरूरत है, कॉपर की सेविंग होती है और लो इंसुलेशन की जरूरत होता है। इसीलिए जो star connection जो होगा या तो लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन के लिए होगा या फिर डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। डिस्ट्रीब्यूशन के लिए क्यों? क्योंकि इसमें Neutral Wire जो सिंगल फेज के लिए Neutral Wire की जरूरत होती है, और लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में इसलिए क्योंकि इंसुलेशन लो देना पड़ेगा। वहीं delta connection में क्या होता है कि जो Voltage होता है वो phase voltage के बराबर होता है लाइन में, तो हाई Voltage होता है, इसलिए इसमें नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा हो जाएंगे, कॉपर ज़्यादा बढ़ जाएगा, इंसुलेशन ज़्यादा जरूरत है। और इसमें हम लोग यहाँ सॉरी गलती हो गया, इसका इस्तेमाल delta connection में ट्रांसमिशन लाइन में ज़्यादा यूज होता है। अगर मोटर star कनेक्टेड होगा तो उसकी स्पीड कम होगी कंपेयर टू delta कनेक्टेड। क्यों? क्योंकि phase voltage line voltage का रूट थ्री टाइम्स कम मिल रहा है और इसमें जो है phase voltage line voltage के बराबर मिल रहा है, यानी Voltage इसको ज़्यादा मिल रहा है, इसमें Voltage कम मिल रहा है star connection में। तो स्पीड हम लोग जानते ही हैं Voltage के बराबर होता है, Voltage के बराबर नहीं प्रोपोर्शनल होता है, तो जितना ज़्यादा Voltage उतना ज़्यादा स्पीड बनेगा। दूसरा इसमें एक और इंपॉर्टेंट है कि स्टार्ट करते समय जब हम मोटर को star connection देते हैं और जब मोटर रनिंग कंडीशन में फुल लोड के आसपास चला जाए, रेटेड लोड के आसपास चला जाए, तो हम delta connection देते हैं। इसीलिए star delta starter का यूज होता है। Delta connection का यूज डोमेस्टिक और रेसिडेंशियल एप्लीकेशन में होता है।
सॉरी star connection का यूज डोमेस्टिक क्यों? क्योंकि ये डिस्ट्रीब्यूशन के लिए star connection का यूज होता है, तो डोमेस्टिक में एक neutral wire की जरूरत होती है और रेसिडेंशियल पर्पस में भी। लेकिन इंडस्ट्रियल पर्पस और कमर्शियल में जितने हेवी मशीन्स हैं उसमें delta connection का यूज होता है, यानी हाई लोड के लिए delta connection यूज करेंगे और लो लोड के लिए star connection का यूज करेंगे। तो star delta connection में इतना ही। Next lecture very very important है कि एक मशीन में डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर और star delta starter में क्या-क्या होते हैं और वो कैसे फंक्शन करता है। Very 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 important lecture next आने वाला है। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और इसको शेयर कीजिए, ये एजुकेटिव वीडियोज़ हैं। Thank you so much.